हेलो क्लास, आज की जो हमें प्रॉब्लम दी गई वो दी गई है नाइन की पावर एक्स प्लस ट्वेंटी सेवन की पावर एक्स अपॉन में नाइन की power x equal to four. इसमें फाइंड करना एक्स की वैल्यू क्या होगी। इसे सॉल्व करने का सबसे सिंपल तरीका बताएंगे, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहेगा। तो चलिए इसे शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ नाइन को, यहाँ ट्वेंटी सेवन को और यहाँ नाइन को, इनको पहले एक सिंपल बेस में कन्वर्ट कर लेंगे। अब सिंपल बेस क्या, अगर नाइन को लिखना चाहे तो हम लिख सकते हैं क्या, थ्री का स्क्वायर और उस पूरे पावर क्या, एक्स। इसी तरह ट्वेंटी सेवन को क्या लिख सकते हैं, थ्री की पावर थ्री की होल की पावर क्या, एक्स अपॉन में नाइन को क्या लिख सकते हैं, थ्री की पावर टू की होल की पावर क्या, एक्स इक्वल टू फोर। ये फॉर्म लिख लिया। अब हमें पता है कि अगर ए की पावर एम की पावर अगर एन लिखा है तो उसे हम लिख सकते हैं ए की पावर एम मल्टीप्लाई एन। तो इसी तरह ये दोनों भी क्या कर जाएंगे, मल्टीप्लाई, ये दोनों भी क्या होंगे, मल्टीप्लाई, और ये दोनों भी क्या होंगे, मल्टीप्लाई। तो हमारा फॉर्म क्या मिल जाएगा, थ्री की पावर टू एक्स प्लस यहाँ क्या मिलेगा, थ्री की पावर थ्री एक्स अपॉन में यहाँ क्या मिलेगा, थ्री की power two x equal to four. ये फॉर्म मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ से थ्री की पावर टू एक्स हम क्या कर लेंगे, कॉमन कर लेंगे। जब आप थ्री की पावर टू एक्स कॉमन करेंगे, अब चूंकि कॉमन करना मतलब होता है डिवाइड करना, तो देखिए अगर इसमें से इसको अगर डिवाइड करेंगे थ्री की पावर टू एक्स में से थ्री की पावर टू एक्स को, तो पूरा कैंसिल आउट, तो क्या बचेगा, वन बचेगा। तो इसकी जगह हम लिख सकते हैं वन प्लस यहाँ पर देखिए थ्री की पावर थ्री एक्स अपॉन में क्या, थ्री की पावर टू एक्स। अब देखिए बेसेस इक्वल है लेकिन अपॉन में तो पावर क्या हो जाएगी, माइनस, तो थ्री की power three x minus two x, तो क्या बचेगा हमारे यहाँ पे, थ्री की पावर एक्स बचेगा। तो इसकी जगह हम लिख सकते हैं क्या, थ्री की पावर एक्स, फिर अपॉन में थ्री की power two x equal to four. अब ये देखिए ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे। अब हमारा बचेगा क्या, वन प्लस थ्री की power x equal to four, ये बचेगा। अब वन प्लस का होता गया तो माइनस का, तो थ्री की पावर एक्स इक्वल टू क्या आएगा, फोर माइनस वन मतलब कितना, थ्री। अब इसकी पावर क्या लिख सकते हैं, वन, ठीक। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। जब आप कंपेयर करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। तो यहाँ से हमारा एक्स का मान क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, और यहाँ से हमारी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग सवालों के लिए आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं। अगर आपके पास math से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आप हमारे comment बॉक्स में comment करके हमें बता दीजिएगा। तो आज की क्लास के लिए धन्यवाद।